ओम स्री गनेशा नमा दोस्तू एश्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 सितंबर सौंबार के रासी फल के बारे में किह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा, किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिग्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुकूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्य लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिले शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुरत आएगी प्रतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदाएक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तु होके भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत नहैं अपने उसूलों और सिध्धानतों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजर्गों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है वी अपने स्वयभाब से ईगो को खत्म करना होगा जिससे प्रिशानिया जंद ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से विचार आप हवश्चे करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विच उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फालतु गलत फैमियों पर अधिक ध्यान देंगे अपने महत्पपूर्ण कागजातों को बहुती अधिक समाल कर रखें क्योंकि अगर खो गए तो प्राप्ती नामुम्कि लग रही है घर में भी छोटी सी बात पर एकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तों सामाजिक गति विदियों पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आपसे नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इससे संबंद और अधिक मजबूत होंगे प्रेम संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर्य जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पति पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांति बना कर रखेगा प्रेम संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दोस्तों साथ ही साथ अपनी व्यस्तता में से कुछ समय परिवार वे बच्चों के लिए भी निकालना आपके लिए आवशक है इससे परिवार में आपकी रेस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर ले आप साथानी रखें क्योंकि धोका होने की भी संभाव न लग रही है नोकरी पेशा व्यक्तियों के आफिस का माहोल बहुती आज सांती पूर्ण बना रहेगा कार्य छित्र में अगर किसी प्रकार का निवेश करने की आप सोच रहे हैं तो आज उस कार्य को बहुती गंभी हैं दोस्तो साती सात कार्य छित्र में दूसरों के हस्तशेप से करम चारियों के बीच फूट पैदा हो सकती है इसलिए अपने निर्ण को प्रातिमिक तादें तथा वैवसाइक गतिविदियों पर भी अपनी पैनी नजर रखें साती सात नोकरी पेशा व्यक्ति भी नौफ किसमें पॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो साती सात आज आप किसी कारणों से कार्य छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिलेगा नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने उच अधिकारियों का पूर्ण रूफ से सेयोग प्राप्त होगा व्यक्तियों को भी उनकी कार्य छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेगे आज आप अपने आपको काफी तंद्रूश्त और तनावमुक्त महसूस करेंगे जा दोस्तो आज का समय आपके स्वास्त के लिए आज से बहुती अच्छा समय रहने वाला है दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपई का हैं दोस्तो आज आप इस शनान आदिशनिरवत्र होने के बाद किशी तालाव के किनारे जाकर मच्छीों को आटे की छोटी छोटी गोलिया बना कर खिलाएं या दोस्तो ऐसा करने से धन संबंदित सभी प्रेशानियों का अंत होता है और भगवान भोलेनात आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदे बनी रहेगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको आवश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्ष में जै भोलेनात आवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद